Hi guys, welcome to Study Couch. तो आज हम बात करेंगे जनवरी से दिसंबर 2021 के top 100 current affairs के mcqs के पार्ट थर्ड के बारे में, और इसके जो बाकी पार्ट्स हैं उनका लिंक या तो ऊपर आपको आई बटन में मिल जाएगा या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में भी जाके आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगे then do like, share and subscribe to Study Couch. Okay, so let's start. तो फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं, जिसमें यहाँ पे पूछा गया वर्ल्ड का लार्जेस्ट खादी का नेशनल फ्लैग अभी रिसेंटली किस स्टेट और यूनियन टेरिटरी में इनॉग्रेट किया गया था। तो बात है सेकेंड अक्टूबर 2021 की, जब गांधी जी की 152nd बर्थ एनिवर्सरी थी, तो उस दिन लद्दाख के लेफ्टिनेंट गवर्नर आर के माथुर के द्वारा लद्दाख के लेह में वर्ल्ड का लार्जेस्ट नेशनल फ्लैग जो कि खादी से बना हुआ था उसको इनॉग्रेट किया गया था। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जिसमें यहाँ पे पूछा गया कि इंडिया का जो फर्स्ट अंडर सी टनल है उसको किस सिटी में बिल्ड किया जाएगा। तो रिसेंटली मुंबई के द्वारा ये अनाउंसमेंट की गई है कि जो इंडिया का फर्स्ट अंडर सी टनल है उसको मुंबई में एस्टेब्लिश किया जाएगा, जो कि 2023 तक कंप्लीट होगा। ये बेसिकली मुंबई का एक जो मुंबई कोस्टल रोड प्रोजेक्ट है उसके अंदर इसको बिल्ड किया जा रहा है। इसके साथ साथ यहाँ पे कई सारे ब्रिजेस वगैरह भी बनाए जाएंगे। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बी, मुंबई। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जिसमें यहाँ पे पूछा गया कि इंडिया की जो मेंस हॉकी टीम है उसके द्वारा लास्ट टाइम ओलंपिक में मेडल कब जीता गया था। तो अभी रिसेंटली 5 अगस्त 2021 को जब टोक्यो ओलंपिक्स गेम्स हुए थे तो उस टाइम पे इंडिया की मेंस हॉकी टीम के द्वारा ब्रॉन्ज मेडल जीता गया था, जिसमें इंडिया की मेंस हॉकी टीम के द्वारा जर्मनी को हराया गया था। और इससे पहले इंडिया की जो ये टीम है इसके द्वारा जो ओलंपिक में मेडल जीता गया था वो जीता गया था 1980 में, जब ओलंपिक्स गेम्स मॉस्को में हुए थे और उस टाइम पे इंडिया की मेंस हॉकी टीम के द्वारा गोल्ड मेडल जीता गया था। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी, 1980। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जिसमें यहाँ पे सीआरपीएफ के बारे में पूछा गया कि सीआरपीएफ यानी कि सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स जो है उसके द्वारा रिसेंटली 34 वुमन कमांडर्स को एक यूनिट में इंडक्ट किया गया है, तो उस यूनिट का नाम क्या है। तो 7 फरवरी 2021 को सीआरपीएफ के द्वारा 34 वुमन कमांडोज को एक स्पेशलाइज्ड यूनिट है जिसका नाम है कोबरा यूनिट, जिसकी फुल फॉर्म है commando battalion for resolute action, उसमें फर्स्ट टाइम इंडक्ट किया गया है, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा बड़ी न्यूज़ थी। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जिसमें बेसिकली यहाँ पे पूछा गया कि वर्ल्ड की एक कंट्री है जिसके द्वारा हाल ही में बिटकॉइन को एक लीगल टेंडर घोषित किया गया है और जिसके बाद वो वर्ल्ड की फर्स्ट कंट्री बनी है। तो 9 जून 2021 को सेंट्रल अमेरिका की कंट्री है जिसका नाम है एल साल्वाडोर, जिसके द्वारा बिटकॉइन को लीगल टेंडर ग्रांट किया गया है, लीगल टेंडर का स्टेटस ग्रांट किया गया है, जिसकी वजह से वो वर्ल्ड की फर्स्ट कंट्री बनी है जिसके द्वारा बिटकॉइन या क्रिप्टो करेंसी को लीगल टेंडर के रूप में एक्सेप्ट किया गया है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें यहाँ पे ऑपरेशन संकल्प के बारे में पूछा गया कि इंडियन नेवी के द्वारा अभी रिसेंटली ऑपरेशन संकल्प कंडक्ट किया गया था, जिसको कि पर्शियन गल्फ में कंडक्ट किया गया था। यहाँ पे इंडियन नेवी के द्वारा किसी एक कंट्री की नेवी के साथ में मिलके एक एक्सरसाइज भी की गई थी, जिसको कि पैसेज एक्सरसाइज या फिर पासेक्स P A double S E X के नाम से भी जाना जाता है, ये एक्सरसाइज भी कंडक्ट हुई थी। तो यहाँ पे हुआ क्या था कि 17 मार्च 2021 को बहरीन की जो रॉयल नेवी फोर्स है उसके द्वारा और इंडियन नेवी के द्वारा जो पासेक्स एक्सरसाइज है इसको गल्फ या पर्शियन गल्फ का जो रीजन है वहां पे कंडक्ट किया गया था और इसको ऑपरेशन संकल्प का नाम भी दिया गया था। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें यहाँ पे पूछा गया कि इंडिया का जो first agriculture export facilitation centre है उसको किस सिटी में लॉन्च किया गया है। तो यहाँ पे Maratha chamber of commerce industry and agriculture उसके द्वारा, उसके साथ साथ नाबार्ड यानी कि national bank for agriculture and rural development, उन दोनों के द्वारा पुणे में इंडिया का जो first agriculture export facilitation centre या फिर एग्रो एक्सपोर्ट फैसिलिटेशन सेंटर जो है उसको लॉन्च किया गया था। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बी, पुणे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें यहाँ पे पूछा गया कि वर्ल्ड का जो लार्जेस्ट फ्लोटिंग सोलर फार्म है उसको किस कंट्री के द्वारा प्लान किया जा रहा है बिल्ड करने के लिए। तो सिंगापुर का जो सनसीप ग्रुप है उसके द्वारा ये अनाउंसमेंट की गई थी कि दो बिलियन डॉलर इन्वेस्ट करके जो वर्ल्ड का लार्जेस्ट फ्लोटिंग सोलर फार्म है उसको एस्टेब्लिश किया जाएगा इंडोनेशिया में। इंडोनेशिया का जो बताम आइलैंड है वहां पे इसको एस्टेब्लिश किया जाएगा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें बेसिकली यहाँ पे पूछा गया है कि किस स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा ये अनाउंसमेंट की गई है कि Rajiv Gandhi award for excellence जो है उसको अब आईटी सेक्टर यानी कि इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी का जो सेक्टर है उसमें भी दिया जाएगा। तो 10 अगस्त 2021 को महाराष्ट्र की स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा ये अनाउंसमेंट किया गया कि जो राजीव गांधी अवार्ड है या Rajiv Gandhi award for excellence जो है उसको अब फर्म्स के लिए भी दिया जाएगा। अभी स्पेसिफिकली आईटी सेक्टर्स की जो फर्म्स हैं उन सब के लिए भी दिया जाएगा। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी, महाराष्ट्र। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें बेसिकली यहाँ पे वर्ल्ड हियरिंग डे या विश्व श्रवण दिवस के बारे में पूछा गया कि उसको कब ऑब्जर्व किया जाता है। तो वर्ल्ड हियरिंग डे को हर साल थर्ड मार्च को ऑब्जर्व किया जाता है और इसको ऑब्जर्व किया जाता है डब्ल्यू एच ओ यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें यहाँ पे बी आर ओ यानी कि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पूछा गया कि उसके द्वारा 2021 में नेचिपू टनल को कंस्ट्रक्ट किया गया, तो इसको किस स्टेट में कंस्ट्रक्ट किया गया। तो बी आर ओ के द्वारा 500 मीटर लंबा एक ऑल वेदर टनल बनाया गया जिसको नेचिपू टनल का नाम दिया गया। बेसिकली इसको अरुणाचल प्रदेश के पास में एक पास है जिसको कि नेचिपू पास के नाम से जाना जाता है। उस पास के जस्ट पास में ही जो ये टनल है नेचिपू टनल, इसको बनाया गया है। इसका मेन एम यहाँ पे यह है कि जो इंडियन मिलिट्री के कॉन्वॉय होते हैं उनको इंडिया चाइना बॉर्डर के पास में कम टाइम में पहुंचाया जा सके, इस वजह से इस टनल को कंस्ट्रक्ट बीआरओ के द्वारा किया गया है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी, अरुणाचल प्रदेश। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें बेसिकली यहाँ पे पूछा गया एक वर्ल्ड का लार्जेस्ट प्लांट बनाया गया है अभी रिसेंटली, जिसके द्वारा एयर से डायरेक्टली जो CO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड है उसको कैप्चर किया जाएगा। तो ये जो ऑपरेशन है, इस प्लांट का जो ऑपरेशन है वो किस कंट्री के द्वारा स्टार्ट किए गए? तो 2021 के स्टार्टिंग में वर्ल्ड का जो लार्जेस्ट प्लांट डिजाइन किया गया जिससे कि डायरेक्टली एयर से CO2 को कैप्चर किया जा सके, इसके ऑपरेशन स्टार्ट किए गए हैं आइसलैंड में। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी। और इस प्लांट के बारे में खास बात यह है कि इसके द्वारा पर ईयर बेसिस पे 4000 टन CO2 को कैप्चर किया जा सकता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें बेसिकली यहाँ पे पूछा गया कि किस कंट्री के द्वारा उसका first ever mega food park and food processing unit को इंडिया में लॉन्च किया गया। तो 17 अप्रैल 2021 को इटली के द्वारा उसका first ever mega food park and food processing unit को इंडिया में लॉन्च किया गया था। इसमें basically the mega food park जो है वो यहाँ पे पायलट प्रोजेक्ट था इटली का और उसके अंदर ही इसको यहाँ पे लॉन्च किया गया है, जो कि इंडिया में गुजरात में जो फनीधर मेगा फूड पार्क है वहां पे इसको लॉन्च इटली के द्वारा किया गया। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी, इटली। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें यहाँ पे पूछा गया है कि लेटेस्ट रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग किस कंट्री की जो ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन है, जी एच जीज का जो एमिशन है, वो सारे डेवलप्ड कंट्रीज की अगर कंबाइन कर दे तो उनसे भी ज़्यादा होता है। तो रिसेंटली एक रोडियम ग्रुप की जो कि एक थिंक टैंक है उसके द्वारा एक रिपोर्ट रिलीज की गई जिसके द्वारा यहाँ पे बताया गया कि चाइना के द्वारा जो ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन किया जाता है, जो पॉल्यूशन किया जाता है, वो बाकी जो OECD के मेंबर है यानी कि organisation for economic cooperation and developments के जो टोटल 37 मेंबर्स हैं उन सब की भी अगर कंबाइन कर दें तो उससे भी ज़्यादा है। ये रिपोर्ट मई 6 2021 को पब्लिश की गई थी। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए, चाइना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें बेसिकली यहाँ पे पूछा गया कि इंडिया का कौन सा वो स्टेट है जिसमें क्रोकोडाइल या मगरमच्छ की जो स्पीसीज हैं उन सब की जो तीनों स्पीसीज हैं उस स्टेट में पाई जाती हैं और वह इंडिया का एक ओनली स्टेट है जहां पे क्रोकोडाइल की तीनों स्पीसीज पाई जाती हैं। तो उड़ीसा में, उड़ीसा जो है वो बेसिकली इंडिया का ओनली स्टेट है जहाँ पे क्रोकोडाइल की तीनों स्पीसीज पाई जाती हैं। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी। और ये तीनों स्पीसीज महानदी रिवर उड़ीसा में जो बहती है वहीं पे पाई जाती हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें यहाँ पे पूछा गया है कि 2021 का EIU का यहाँ पे जो ग्लोबल लिवेबिलिटी रैंकिंग या इंडेक्स जो है उसमें किस सिटी को मोस्ट लिवेबल सिटी के रूप में डिक्लेयर किया गया है। तो EIU यानी कि इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा एनुअली लेवल पे ग्लोबल लिवेबिलिटी रैंकिंग या इंडेक्स रिलीज किया जाता है। और 2021 का जब रिलीज किया गया तो उस टाइम पे ऑकलैंड सिटी को वर्ल्ड की मोस्ट लिवेबल सिटी के रूप में डिक्लेयर किया गया। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें यहाँ पे पूछा गया कि प्राइम मिनिस्टर जो हमारे हैं उनके द्वारा रिसेंटली 2021 में रेवारी मदार कॉरिडोर जो है, जो कि WDFC western dedicated freight corridor का एक कॉरिडोर है, उसको इनॉग्रेट किया गया था। तो ये किन दो स्टेट्स के बीच में लोकेटेड है? तो हमारे prime minister honourable Narendra Modi के द्वारा यहाँ पे जो वेस्टर्न डेडिकेटेड फ्राइट कॉरिडोर है उसके कमर्शियल ऑपरेशन के लिए एक नई स्ट्रेच को इनॉग्रेट किया गया था जिसका नाम है रेवारी मदार कॉरिडोर, जो कि हरियाणा और राजस्थान के बीच में है। यहाँ पे जो रेवारी है वो हरियाणा में पड़ती है और जो मदार है वो राजस्थान में। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें बेसिकली यहाँ पे पूछा गया है कि फर्स्ट जो वाटर प्लस सर्टिफाइड सिटी है इंडिया की वो कौन सी सिटी बनी है। तो 11 अगस्त 2021 को मध्य प्रदेश के सीएम शिवराज सिंह के द्वारा यह अनाउंसमेंट की गई कि इंदौर को फर्स्ट वाटर प्लस सिटी के रूप में सर्टिफाइड किया गया है अंडर स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 अभियान। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी, इंदौर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें बेसिकली यहाँ पे पूछा गया ग्रीन ऊर्जा अवार्ड 2021 का जो है वो किस इंडियन एजेंसी को दिया गया। तो 11 मई 2021 को आईसीसी यानी कि इंडियन चैम्बर ऑफ कॉमर्स जो है उसके द्वारा IREDA यानी कि Indian renewable energy development agency limited को ग्रीन ऊर्जा अवार्ड से सम्मानित किया गया था। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें बेसिकली यहाँ पे पूछा गया कि यूएसए के द्वारा 2021 के स्टार्टिंग में एक कंट्री को स्टेट स्पॉन्सर ऑफ टेररिज्म की कैटेगरी में वापस से डेजिग्नेट किया गया था। तो ये इंसिडेंट हुआ था 11 जनवरी 2021 को जब यूएसए के द्वारा क्यूबा को वापस से स्टेट स्पॉन्सर ऑफ टेररिज्म की कैटेगरी में डाला गया था। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी, क्यूबा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जिसमें यहाँ पे पूछा गया कि राज्यसभा और लोकसभा टीवी जो है उन दोनों को मर्ज करके एक नया टीवी का नाम दिया गया है, उसका नाम क्या है। तो यहाँ पे इन दोनों को मर्ज करके एक नया टीवी बनाया गया है जिसका नाम यहाँ पे दिया गया है संसद टीवी। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बी।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जिसमें यहाँ पे पूछा गया कि अमर्त्य सेन जो कि इंडिया के नोबेल लॉरेट हैं, उनको यहाँ पे किस कंट्री के द्वारा जो उस कंट्री का सबसे बड़ा सोशल साइंस के फील्ड में अवार्ड है उससे सम्मानित किया गया है। तो यहाँ पे 26 मई 2021 को इंडियन इकोनॉमिस्ट और नोबेल लॉरेट अमर्त्य सेन को स्पेन का जो top princess of Asturias award जो है, जो कि सोशल साइंस की कैटेगरी में दिया जाता है, उससे सम्मानित किया गया था। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जिसमें यहाँ पे पूछा गया कि प्लास्टिक वेस्ट से रोड को कंस्ट्रक्ट करने का जो काम है वो किस स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा स्टार्ट किया गया था। तो 2021 में त्रिपुरा के द्वारा ये कुछ अलग ही टाइप का इंसिडेंट किया गया था। ये फर्स्ट टाइप का ऐसा सिचुएशन था जो कि इंडिया में हुआ, जिसमें कि प्लास्टिक वेस्ट की हेल्प से रोड को कंस्ट्रक्ट किया गया था। और ये अनाउंसमेंट सेकेंड ट्वेंटी सेकेंड फरवरी 2021 को त्रिपुरा के चीफ मिनिस्टर बिप्लब कुमार देव के द्वारा की गई कि त्रिपुरा जो है इंडिया का फर्स्ट स्टेट बना है जिसके द्वारा प्लास्टिक वेस्ट से रोड को कंस्ट्रक्ट किया गया है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बी, त्रिपुरा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जिसमें यहाँ पे पूछा गया कि जस्टिस हिमा कोहली जो है उनके द्वारा किस स्टेट के हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के रूप में 2021 में शपथ ली गई और ऐसा करने वाली वो फर्स्ट वुमन उस स्टेट की बनी है। तो ये इंसिडेंट हुआ था जनवरी 2021 में, जब जस्टिस हिमा कोहली के द्वारा तेलंगाना के हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के रूप में शपथ ली गई थी। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी, तेलंगाना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जिसमें यहाँ पे पूछा गया कि वर्ल्ड का लार्जेस्ट ऑफशोर विंड फार्म जो है उसको किस कंट्री के द्वारा बिल्ड किया जा रहा है, उसकी प्लानिंग किस कंट्री के द्वारा स्टार्ट की गई थी। तो यहाँ पे 5 फरवरी 2021 को साउथ कोरिया के द्वारा ये अनाउंसमेंट की गई कि 8.2 गीगावाट का एक ऑफशोर विंड फार्म को जीनोम प्रोविंस में साउथ कोरिया के द्वारा बिल्ड किया जाएगा, जो कि 2030 तक कंप्लीट होगा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी। सो यही थे कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs जनवरी से दिसंबर 2021 के top 100 current affairs के MCQs का पार्ट थर्ड से रिलेटेड। सो आज के लिए बस इतना ही। Hopefully you guys find it useful, and if you find it useful then do like, share and subscribe to Study Couch. Thanks for watching and have a good day.